Hey guys, welcome to Pivot Education Unit. I am Saurabh, your instructor for Basic Computer Course. आज हम इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर्स में लेक्चर टेन यानी Windows Operating System के बारे में बात करेंगे कि Windows Operating System हमारे पास क्या है एंड Windows Operating System के हमारे पास वर्जन्स अब तक कौन कौन से वर्जन्स आए हैं। चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं। हम देखते हैं कि Windows Operating System एक्चुअली है क्या। मीन्स किसी Operating System के बारे में बात करते हैं तो मीन्स सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि Operating System है क्या। मीन्स Operating System क्या करता है, एक इंटरफेस की तरह एक्ट करता है। मीन्स एक बीच में एक ज़रिया रहेगा किस किस के, हमारे और कंप्यूटर हार्डवेयर के बीच में। मीन्स कभी भी किसी भी यूज़र को कंप्यूटर पर कोई काम करना होगा तो उसको Operating System का इस्तेमाल करना ही होगा, राइट। जैसे कि अगर आपको हार्ड ड्राइव में कोई चीज़ सेव करनी है, कॉपी पेस्ट करना है, तो आपको माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का इस्तेमाल करना ही होगा। नॉर्मली अगर आप विंडोज़ का इस्तेमाल करते हो मीन्स नॉर्मली आपको Operating System का इस्तेमाल करना ही होगा, चाहे वो कोई भी Operating System हो। लेकिन इस केस में हमारे पास हम किसको पढ़ रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ को पढ़ रहे हैं, राइट। तो मीन्स विंडोज़ हमारे पास क्या हो गया, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ एक Operating System है जो किस कैटेगरी में आ रहा है, हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आ रहा है। जैसे कि हमने ऑलरेडी दो टाइप्स की कैटेगरी पढ़ी थी हमने अपने सॉफ्टवेयर्स में, एक application software and second one is system software, right. तो मीन्स जो Operating System है हमारे पास वो किस कैटेगरी में आ रहा है, that is in system software की कैटेगरी में आ रहा है। आई थिंक आपको थोड़ा सा आइडिया हुआ होगा। जो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट है, माइक्रोसॉफ्ट क्या है, एक कंपनी है जिसका एक प्रोडक्ट है, कौन है, विंडोज़, राइट। विंडोज़ के डिफरेंट डिफरेंट वर्जन्स थे स्टार्टिंग से लेके अब तक, इसमें बहुत सारे वर्जन्स आए हैं। मीन्स हमने इसको जो कैटेगराइज किया है वो तीन पार्ट्स में कैटेगराइज किया है। जो Operating System हमारे पास नाइन्टीज़ नाइन्टीज़ में आए थे, राइट, उन्नीस सौ नब्बे के राउंड पे आए थे। Operating System जो कि हमारे पास अभी करंटली यूज़ होते हैं, या Operating System जो हमारे पास दो हज़ार या टू थाउजेंड के से लेके अब तक हमारे पास जो Operating System आए हैं, राइट। लेकिन जो सबसे पहला हमारे पास Operating System था वो कौन सा था, Microsoft DOS, disk operating system, जो कि 1981 में आया था। नॉर्मली जो हमारे पास ये माइक्रोसॉफ्ट डॉस Operating System था, that is disk operating system, ये हमारे पास कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस पे चलता था। मीन्स कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस का मतलब क्या हो गया, हमें अपने कंप्यूटर में कोई भी काम करना है तो मीन्स जैसे आपको यहाँ पे ग्राफिक्स दिख रहे हैं कि एक माउस हमारा इधर से उधर जा रहा है, मीन्स आप इसमें फोल्डर्स वगैरह या स्टार्ट मेन्यू के थ्रू काम कर सकते हो। लेकिन डॉस में कुछ ऐसा नहीं था। मीन्स डॉस में सिंपल हमारे पास क्या रहेगा, एक कैरेक्टर्स, मीन्स कैरेक्टर का मतलब क्या हो गया, जैसे कि हम यहाँ पे कुछ भी लिखते हैं, राइट। जैसे हमने एक आ, हमने यहाँ पे लिखा M K D I R space एफ़ वन तो इसका मतलब क्या हुआ, मेक डायरेक्टरी, जिसका नाम क्या होगा, एफ वन। डायरेक्टरी का मतलब फोल्डर। मीन्स इस टाइप से आपको सारे सारे कमांड्स याद करनी होती थी, राइट। अगर हम इसका इंटरफेस के बारे में देखें, इंटरफेस कैसा दिखता था, तो वो कुछ इस टाइप का दिखता था नॉर्मली, जो आज भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो हमारे पास नाइनटीन नाइन्टीज़ में Operating System आए थे विंडोज़ के, जो सबसे पहला Operating System था वो कौन सा था, Windows 1.0, जो कि 1985 में आया था। इसका कुछ लोगो हमारे पास इस टाइप का था। उसके बाद जब हमारे पास Windows Operating System आया that is Windows 2.0 1987 में, जिसका लोगो हमारे पास कुछ इस टाइप का था। जो नेक्स्ट Operating System विंडोज़ की तरफ से लॉन्च हुआ that is Windows 3.x, जिसके दो वर्जन्स आए थे, जिसका पीरियड नाइनटीन नाइन्टीज़ से लेकर 1992 तक चला था। जिसका जो हमारे पास लोगो था वो कुछ मॉडिफाइड हुआ, जो कि हम आज भी कई जगह देख सकते हैं। इसके बाद जो हमारे पास Operating System था दैट इज़ Windows 95, राइट, जो कि हमारा 95 में ही आया था, जिसका लोगो हमारे पास कुछ इस टाइप से था। Next operating system that is Windows 98, जो कि Windows 98 जो कि 1998 में आया था, जिसके पास हमारा लोगो सिमिलर था 95 की तरह। इसके बाद जो हमारे पास Windows Operating System आए थे वो 2000 के अराउंड पे आए थे। जो सबसे पहला operating system that is Millennium. Millennium मतलब 2000 में सबसे पहला Operating System था, जो कि हमारा Windows 98 का ही एक अपग्रेड वर्जन था, जिसका लोगो हमारे पास कुछ इस टाइप का था। मिलेनियम के बाद जो हमारे पास अपग्रेडेशन हुआ Windows xp, जो कि बहुत स्टेबल और सबसे सक्सेसफुल Operating System माना जाता है, जो कि 2001 में लॉन्च हुआ था। इसका कुछ हमारे पास लोगो इस टाइप का था। Windows xp के बाद हमारे पास जो Operating System आया that is Windows Vista. Means Vista में थोड़े ग्राफिक्स इंप्रूव हुए, जो कि हमारा 2006 में आया था, जिसका लोगो हमारे पास कुछ इस टाइप का था। Windows vista के बाद हमारे पास जो Operating System आया दैट इज़ Windows 7, जो कि 2009 में आया, जिसका लोगो हमारे पास कुछ इस टाइप का था, जिसको आज भी हम इस्तेमाल करते हैं बहुत सारी जगह पे। इसके बाद हमारे पास जो Operating System आया दैट इज़ Windows 8 और 8.1, जो कि 2012 से 2013 तक एक्टिव रहा, जिसका लोगो हमारे पास कुछ इस टाइप का था, राइट। जो करंटली हमारे पास Operating System है, जो कि माइक्रोसॉफ्ट हमें उसका सपोर्ट भी प्रोवाइड करती है। वैसे तो हमारे पास Windows 7 भी अभी ऑपरेट होता है, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने Windows 7 के अपडेट्स देना या उसका सपोर्ट देना बंद कर दिया है। जो हमारे पास करंटली अभी जो विंडोज़ के वर्जन इस्तेमाल होते हैं वो कौन-कौन से हैं, that is, that is Windows 8 और 8.1, जो कि हमारा 2012 से 2013 तक एक्टिव थे, एक्टिव रहे हैं, राइट। इसका लोगो हमारे पास कुछ इस टाइप से है। इसके बाद हमारे पास Operating System है जो कि अभी एक्टिव है Windows 10, जो कि 2015 में आया था, राइट, जिसका लोगो सिमिलर है Windows 8 की तरह।
नेक्स्ट जो हमारे पास Operating System है that is Windows ten X, जो कि अभी करंटली लॉन्च हुआ है, दैट इज़ 2020, जो थोड़ा सा अपग्रेड वर्जन है Windows 10 का ही, जिसमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स है, राइट, जिसका लोगो हमारे पास कुछ इस टाइप का है। आई थिंक आपको थोड़ा क्लियर हुआ होगा। हम अब एक एक करके हर एक Windows Operating System के बारे में कुछ पॉइंट्स जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि Windows 1.0 1985 में क्या-क्या उसके फीचर्स थे। मीन्स जब भी हम Windows 1.0 की बात करेंगे तो एक ऐसा Operating System था जो कि चलता तो डॉस पे ही था, मीन्स डिस्क Operating System, जिसमें हम सारे का सारा काम, काम कैरेक्टर्स पे करते थे। मीन्स मैक्सिमम काम सारा कैरेक्टर्स पे होगा, लेकिन सिर्फ दिखाने के लिए हमारे पास क्या आ गया, एक ग्राफिक्स आ गए, राइट, जिसमें आप सिर्फ उसको देख सकते हो, लेकिन काम सारा हमारा किसमें होगा, डिस्क Operating System में ही होगा, राइट। बस इसमें हमारे पास क्या हुआ, एक जैसे माउस आपको दिख रहा है कि एक माउस आ गया, राइट, एक कीबोर्ड आ गया जिसके थ्रू हम लिख पा रहे हैं, मीन्स उसका इंटरफेस आ गया, राइट। कुछ हमारे पास बेसिक एप्लीकेशंस आ गई, जैसे क्लॉक आ गया, कोई गेम आ गया छोटा सा, राइट, मीन्स नॉर्मली कुछ भी गेम छोटा सा, या हमारे पास नोटपैड्स आ गए। सिर्फ ग्राफिक्स हमारे पास दिखते लेकिन सारा काम हमारा काउंट करता था डिस्क Operating System करता था। जो उसकी मेन हाईलाइट्स थी हमारे पास, वो मेन हाईलाइट्स क्या थी, Microsoft first attempt at graphical user interface, mean simple एक इंटरफेस था जो कि हमें दिखता था, लेकिन सारा का सारा काम कौन करता था, हमारा डिस्क Operating System ही करता था। It uses bitmap display, added the mouse as a way to navigate operating system. Means एक इमेज की तरह दिखता था, सिर्फ हमारे पास एक माउस आ गया जिससे मैं एक इमेज से दूसरी इमेज पे नेविगेट कर सकता था। Windows 1.0 also allowed user to switch between programs. Means इसका मतलब क्या हुआ, जैसे हमारे पास एक क्लॉक प्रोग्राम चल रहा है, साथ साथ में हम कोई नोटपैड भी कर रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ तो मैं इस प्रोग्राम से इस प्रोग्राम पे जंप कर सकता हूँ। जैसे कि आज की डेट में भी आप सपोज़ गाने सुनते हो, अपने मोबाइल की बात करते हैं, अगर आप गाने सुनते हो तो आप गाने सुनने के साथ साथ सपोज चैटिंग कर रहे हो किसी से व्हाट्सएप पे, तो मीन्स आप गाना चेंज करना चाहते हो तो आप, आप एक एप्लीकेशन से जंप करके दूसरी एप्लीकेशन पे जा सकते हो, राइट। सिमिलरली हम Windows 1.0 भी ऐसा कर सकते थे, लेकिन इसमें थोड़ी लिमिटेशंस थी। अगर आप एक एप्लीकेशन पे रनिंग मोड पे हो और आपने दूसरी एप्लीकेशन से अपने प्रोग्राम को हटा दिया, मैं स्विचिंग कर दी, तो हमारी दोनों एप्लीकेशन में से सिर्फ एक ही एप्लीकेशन एक टाइम पे चलती है, दूसरी एप्लीकेशन हमारी पॉज हो जाती है। Means one application run at a time, but user could multitask and switch Windows, sorry switch between paused application without closing them. Means हमें बंद करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन एक एप्लीकेशन हमारे पास पॉज स्टेट पे रहेगी। आई थिंक आपको आइडिया हुआ होगा, ठीक है। फिर भी हम देखते हैं कि Windows 1.0 हमारा किस टाइप से काम करता था।
मीन्स हमारे पास ये सारे के सारे डिफरेंट डिफरेंट फाइल्स हैं, जैसे कि dot E X E, clock, means अलग अलग एप्लीकेशंस हैं जिसके थ्रू हम इसमें नेविगेट करते थे। आई थिंक आपको आइडिया हुआ होगा 1.0 कुछ किस टाइप का था। नेक्स्ट हम देखते हैं हमारे पास जो Operating System है that is Microsoft Windows 2.0। 2.0 की बात करें तो उसके ग्राफिक्स थोड़े से हमारे पास इम्प्रूव हो गए थे as compare to Windows 1.0, right. इसमें सबसे बड़ी एडवांटेज क्या थी, हम दो चीज़ों को एक साथ में चला सकते थे, राइट। मीन जैसे कि हमारे पास एक क्लॉक हो गया या एक टर्मिनल हो गया या माइक्रोसॉफ्ट का एग्जीक्यूटिव हो गया जिसमें हम सारा सारा काम करते हैं, करते थे इन शॉर्ट। तो मीन्स हम दोनों चीज़ों को एक साथ चला सकते थे। लेकिन इससे पहले क्या था, हम Windows 1.0 में कि अगर हमें दो चीज़ें एक साथ चलानी है तो हमें एक चीज़ को पॉज करना पड़ेगा, लेकिन इसमें कुछ ऐसा नहीं था। इसमें सबसे बड़ी एडवांटेज क्या थी, हमारे पास एक डेस्कटॉप टाइप की चीज़ आई थी जिसमें हम आइकन्स प्लेस कर सकते थे। मीन जैसे हम आज भी देखते हैं आइकन्स हम प्लेस करते हैं नॉर्मली, जैसे हमारे पास इस टाइप के कोई आइकन है तो हम इन आइकन्स को प्लेस करते हैं। सिमिलरली हम यहाँ पे भी आइकन्स को प्लेस कर सकते थे, राइट। साथ साथ में हमारे पास इसमें कंट्रोल पैनल आया था, एक्सेल आया था, मीन्स एक्सेल जिसमें हम आज भी इसमें ट्रेनिंग लेते हैं कुछ स्टूडेंट्स। साथ साथ में हमारे इसमें पेंट आया था, राइट, वर्ड पैड आया था जिसमें हम लिख सकते थे कुछ नए डिज़ाइन से। मीन्स इसमें ग्राफिक्स हमारे बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो गए थे। इसके जो मेन हाईलाइट्स थी हमारे पास वो क्या थी, allowed user to control screen layout and overlap windows. Means overlap windows का मतलब क्या हो गया, जैसे कि हमारे पास एक विंडो ये है जो आपको दिख रही है यहाँ पे पीछे, साथ साथ में दूसरी है, मीन्स हम एक के पीछे एक इनको ओवरलैप कर सकते थे और साथ साथ में दोनों के दोनों एट अ टाइम में हमारे पास एक्टिव रहेंगी। ऐसा नहीं होगा कि एक चीज़ चल रही है दूसरी चीज़ पॉज्ड है, मीन्स दोनों हमारे पास क्या रहेंगी, एक बार में एक्टिव रहेंगी। लेकिन जो 2.0 हमारे पास विंडोज़ था वो भी एक माइक्रोसॉफ्ट बेस ही Windows Operating System था, डिस्क Operating System बोल सकते हैं हम इसको। Used icon to represent programs and files, means हमारे पास आइकन्स इसमें इंट्रोड्यूस हो गए थे जिसके थ्रू हम प्रोग्राम्स को चला सकते थे। Windows 2.0 support VGA, means जो हमारे पास ग्राफिक्स, वीडियो ग्राफिक्स एरे के थ्रू, मीन्स एक केबल के थ्रू हम इसमें ग्राफिक्स थोड़े अच्छी तरह से देख सकते थे। Able to run more than one M S DOS application, जैसे मैंने आपको बताया, मीन्स दो एप्लीकेशन को हम एक साथ इसमें रन कर सकते थे जो विंडोज़ ओवरलैप विंडोज़ के फंक्शन के थ्रू। एक बार देखते हैं कि 2.0 हमारे पास किस टाइप से दिखता था।
आई थिंक आपको थोड़ा आइडिया हुआ होगा कि विंडोज़ 2.0 हमारे पास किस टाइप से मीन्स ग्राफिक्स के किस टाइप से थे। नेक्स्ट हम देखते हैं हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ 3.0 है, राइट, या 3.x भी बोलते हैं, इसके दो तीन वर्जन्स आए थे। इसमें क्या था, सबसे बड़ी एडवांटेज क्या थी, इसका ग्राफिक्स बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गया था। साथ साथ में हमारे पास जो मीन्स जो गेमिंग थी हमारे पास, सबसे पहला गेम हमारे पास इसमें इंट्रोड्यूस हुआ था जो कि हमारे पास ग्राफिक्स थोड़े अच्छे थे, राइट। जैसे कि आप देख सकते हैं सॉलिटेयर गेम था जो कि हमारा इसी सेक्शन में इंट्रोड्यूस हुआ था, मीन्स जो कार्ड्स वाला गेम होता है। ये Operating System अब तक के पुराने वर्जन से बहुत ज़्यादा फास्ट था, मीन्स सबसे फास्टेस्ट Operating System था उस टाइम पे। इसमें हमारे पास सबसे बड़ी चीज़ क्या थी, एक प्रोग्राम मैनेजर आया था जिसके थ्रू हम अपने फाइल्स को मैनेज कर सकते थे, राइट। एक कंट्रोल पैनल आया था जिसमें कंट्रोल पैनल के जैसे पहले भी टू पॉइंट ज़ीरो में भी था, लेकिन इसमें एक थोड़ा एडवांस वर्जन में कंट्रोल पैनल था जिसमें हम हर एक चीज़ को जो जो हम अपने कंप्यूटर में हार्डवेयर ज्वाइन कर रहे हैं हम सारी चीज़ को मैनेज कर सकते थे, राइट। इसके जो मेन हाईलाइट्स थे हमारे पास वो क्या थी, first Windows that required a hard drive launch in nineteen nineties. Means जो हार्ड ड्राइव का मतलब क्या हो गया, कोई भी ऐसी स्टोरेज डिवाइस जो हम अपने कंप्यूटर्स में चाहते हैं जहाँ पे अपनी फाइल्स को स्टोर कर सकते हैं, राइट। एक पहला ही Operating System था जिसको हार्ड ड्राइव की ज़रूरत पड़ी, लेकिन इससे पहले किसी भी Operating System को हार्ड ड्राइव की ज़रूरत पड़ी ही नहीं थी, राइट। सेकंड हमारे पास क्या है, introduces sixteen bit colour, means इसमें जो कलर्स है, मीन्स आप प्रीवियस से अगर इसको कंपेयर करो तो इसके कलर्स थोड़े से अच्छे हैं या शार्पनेस थोड़ी सी इनकी हर एक आइकन्स में या हमारे ऑब्जेक्ट्स में थोड़ी सी अच्छी है as compare to Windows 2.0। Means इसमें प्रोग्राम मैनेजर है, यहाँ हम जिसको फाइल मैनेजर भी बोल रहे हैं, मीन्स वो भी हमारे पास इसमें इंट्रोड्यूस हुआ था, राइट। इसमें ग्राफिक्स गेम्स सबसे पहली बार आए थे, जैसे कि सॉलिटेयर हो गया या हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट गेम्स थे, राइट, जो कि हमारे पास इसमें इंट्रोड्यूस हुए थे। Windows 3.0 was also the first Windows to distribute C D ROM, means जो भी हमारे पास कॉम्पैक्ट डिस्क रोम थी जिसमें मीन्स हमारा सीडीज चलती थी, एक पहला ही ऐसा Operating System था जिसने इस टाइप के फीचर को लॉन्च किया था। एक बार देखते हैं मीन्स विंडोज़ 3.x हमारा किस टाइप से दिखता है।
आई थिंक आपको आइडिया होगा 3.0 हमारे पास किस टाइप से ग्राफिक्स थे उसके। नेक्स्ट जो हमारे पास बिग इम्प्रूवमेंट था विंडोज़ की मीन्स इस पूरी पूरी हिस्ट्री में, दैट इज़ विंडोज़ ने एक लॉन्च किया operating system that is Microsoft Windows 95 in the year of 1995, right. इसमें सबसे बड़ी एडवांटेज क्या थी हमारे पास, इन्होंने एक स्टार्ट बटन हमारे पास इंट्रोड्यूस किया। मीन्स अब तक सारे सारे हम पर आइकन्स थे, लेकिन इस बार इन्होंने एक टास्क स्टार्ट बटन एक इंट्रोड्यूस किया, साथ साथ में एक टास्क बार भी इन्होंने इंट्रोड्यूस किया, राइट, जिसमें जो भी प्रोग्राम आप चलाओगे उनके सारे के नोटिफिकेशंस आपको दिखते रहेंगे। मीन्स जो चीज़ आज भी हमको देखने को मिलती है, राइट। मीन्स साथ साथ में हम डेस्कटॉप पे सारे सारे आइकन्स को रख सकते थे, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है Microsoft my computer, networking, inbox, recycle bin, जो कि आपको आज भी देखने को मिलता है। मीन्स साथ साथ में यही एक ऐसा कंप्यूटर था जिसमें हम इंटरनेट का इस्तेमाल कर सकते थे। मीन्स यहाँ पे एक इंटरनेट एक्सप्लोरर नाम की एप्लीकेशन लॉन्च हुई थी जिसके थ्रू हम इंटरनेट को इस्तेमाल करते थे। साथ साथ में हमारे पास इस ही Windows Operating System के अंतर्गत notepad, Internet Explorer, DOS prompt, print, means अगर हमें प्रिंट देना है तो हम प्रिंटिंग भी इसके थ्रू कर सकते थे। मीन्स ये एक रेवोल्यूशनरी Operating System था Windows 95 उस टाइम पे। इसके जो मेन फीचर्स थे हमारे पास वो क्या थे, first ever start button in start menu launched. Means जो मैंने आपको दिखाया नीचे से, एक स्टार्ट बटन या टास्क बार या स्टार्ट मेन्यू हमारे पास लॉन्च हुआ था। It was introduce the concept of plug and play. Plug and play का मतलब क्या हो गया, जैसे कि सपोज आप प्रिंटर लेके आए तो आपने प्रिंटर को डायरेक्टली लगाया तो मीन्स आप उसको ऑपरेट कर सकते थे, राइट। ऐसे नहीं कि मैंने आपको हर एक चीज़ को कॉन्फ़िगर करना पड़ा, राइट। मीन्स कई चीज़ों को कॉन्फ़िगर करना पड़ता था, लेकिन कई चीज़ें प्लग एंड प्ले में चलती थी। Windows 95 also introduces a 32 bit environment. Means इससे पहले जो हमारे पास Operating System था दैट इज़ 3.0, उसमें जो हमारे पास ग्राफिक्स थे दैट इज़ 16 बिट के ग्राफिक्स थे, राइट। लेकिन जो 95 में आया हमारे पास 32 बिट के मीन्स ग्राफिक्स थोड़े से हमारे पास इम्प्रूव हो गए। और हमारे पास साथ साथ में जो 32 बिट इन्वायरमेंट का मतलब कि हर एक चीज़ को थोड़ा सा फास्टर वे में कैलकुलेट करने लगा as compare to previous operating systems. Internet Explorer also made in debut in 95। Means पहला जो एक्सप्लोरर था इंटरनेट के लिए वो हमारे हमारे पास 95 में ही आया था हमारे पर्सनल कंप्यूटर्स के लिए। एक बार थोड़ी सी नज़र डालते हैं कि Windows 95 हमारे पास किस टाइप से दिखता था।
आई थिंक आपको थोड़ा सा आइडिया होगा Windows 95 हमारे पास किस टाइप का दिखता था। नेक्स्ट हम देखते हैं that is our Windows 98, right. Windows 98 की अगर हम बात करें, Windows 98 क्या था, एक अपग्रेडेड वर्जन था हमारे पास Windows 95 का, राइट। इसका सबसे बड़ा फीचर क्या था कि जो हमारे पास इंटरनेट फैसिलिटी थी इस सेक्शन में बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो गई थी। मीन्स जो हमारे पास यूएसबी सपोर्ट्स है, जैसे कि आज की डेट में आप पेन ड्राइव का इस्तेमाल करते हो, मीन्स इस ही वर्जन में हमारे पास पेन ड्राइव का इस्तेमाल हुआ था। मीन्स 98 वर्जन हो गया, 95 वर्जन हो गया, ये वर्जन मैंने भी इस्तेमाल किए हैं, राइट, जिसमें बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती थी काम करने के लिए, मीन्स जब भी आपको काम करना होता था, राइट। मीन्स मैक्सिमम इसमें जैसे हमारे पास हार्ड ड्राइव्स हो गई, सीडी हो गई, फ्लोपी हो गई, मीन्स इनमें सारी चीज़ें इस्तेमाल हो सकती थी। मीन्स इसमें बहुत ज़्यादा रिवोल्यूशनरी एक एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव जो हमारे पास थी या एक्सटर्नल स्टोरेज थी उसको इम्प्लीमेंट किया गया था, राइट। इसको जो मेन हमारे पास हाईलाइट थी वो क्या थी, bought Windows media player 6.0। Means जो हमारे पास मीडिया प्लेयर होता है जिसमें हम गाने, म्यूज़िक वगैरह सुन सकते थे। मीन्स सबसे पहले इसमें एक एप्लीकेशन लॉन्च हुई थी, that is window media player 6.2। Windows 98 introduce the back and forward navigation button and the address bar in the Windows Explorer. Means जैसे कि हम अभी किसी भी एप्लीकेशन से फॉरवर्ड जा सकते हैं या पीछे जा सकते हैं, मीन्स उसी टाइप का फीचर 98 में इंट्रोड्यूस किया गया था। साथ साथ में USB support was much improved in 98, means 95 का अपग्रेड वर्जन है तो इसमें यूएसबी का भी थोड़ा सा अपग्रेड किया गया ताकि वो अच्छे से चल पाए। एक बार 98 के बारे में देखते हैं कि इनसे किस टाइप से ऑपरेट करता है। मीन्स जो आपको यहाँ पे बटन्स दिख रहे होंगे फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, ये इसी टाइम पे इंट्रोड्यूस किए गए थे।
आई थिंक आपको आइडिया होगा कि 98 Operating System हमारे पास किस टाइप से दिखता था। नेक्स्ट हम देखते हैं that is Windows Millennium, that is M E. Means M E भी हमारे पास क्या था, एक 98 का अपग्रेड वर्जन ही था, जो कि थोड़ा सा हमारे पास ग्राफिक्स इंप्रूव हुए थे, लेकिन इसमें जो इम्पोर्टेंट फीचर हमारे पास आया था वो क्या था कि अगर हमारे पास कभी भी सिस्टम क्रैश हो जाए तो हम उसको रिस्टोर कर सकते थे। मीन्स रिस्टोर का मतलब कि लास्ट जो हमारा सिस्टम जिस भी वर्किंग स्टेट में रहा होगा, मीन्स अपने कंप्यूटर को वहाँ से वापस, अगर सपोज़ आपका सिस्टम ख़राब हो जाए लेकिन लास्ट जो भी हमारे पास वर्किंग स्टेट में रहा होगा तो अपने कंप्यूटर सिस्टम को हम वापस एक वर्किंग स्टेट में ला सकते थे। मीन्स ये बड़ा ही एडवांटेज था कि हम अपने कंप्यूटर को रिस्टोर कर सकते थे। और इसमें कुछ नए प्रोग्राम्स आए थे, जैसे कि हमारे पास movie maker, right, Windows movie maker आया था हमारे पास, या मीडिया प्लेयर का अपडेटेड वर्जन आया था, या हमारे पास सबसे पहले इंटरनेट गेम्स भी इसमें ही इंट्रोड्यूस हुए थे। जो उसके मेन हाईलाइट्स थे, फीचर्स थे, वो क्या क्या थे? इंट्रोड्यूस रिस्टोर फंक्शन, जैसे मैंने आपको बताया, इंटरनेट एक्सप्लोरर 5.5 नया वर्जन आया, विंडोज़ मीडिया प्लेयर का नया वर्जन आया, विंडोज़ मूवी मेकर एक सॉफ्टवेयर आया, राइट, जिसमें हम इसमें मूवीज़ वगैरह क्रिएट कर सकते थे, स्लाइड शोज या फोटो शोज हम इसमें मीन्स बना सकते थे, right. The last Windows to be based on M S DOS, means Millennium ही एक ऐसी Windows Operating System थी जो कि हमारे पास डायरेक्टली सारा सारा काम डॉस पे करती थी। मीन्स इसके बाद कुछ Operating System ऐसे आए, मीन्स जो फ्यूचर में हम अभी आपको बताएंगे, मीन्स जो कि डॉस पे वर्क ना करके एक इंडिपेंडेंट तरह से काम करते थे। मिलेनियम को देखते हैं कि ये किस टाइप से हमारा बिहेव करता था, देख लेते हैं एक बार। आई थिंक आपको आइडिया हुआ होगा कि मिलेनियम भी हमारा थोड़ा थोड़ा सिमिलर था किसकी तरह, Windows 98 Operating System की तरह। नेक्स्ट जो हमारे पास Operating System आया that is Microsoft Windows XP. XP क्या था, विंडोज़ की फैमिली में सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो Operating System आज तक हुआ है that is Microsoft Windows XP। इसको ऐसा भी बोला जाता है कि माइक्रोसॉफ्ट का सबसे सेकंड मीन्स सेकंड जो पॉपुलर प्रोडक्ट रहा है विंडोज़ की कैटेगरी में वो कौन रहा है, XP। मीन्स आज की डेट में भी कई ऐसे एटीएम, आप जैसे एटीएम पे जाते हो तो कई सारे एटीएम ऐसे हैं जो कि XP का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने हर एक एटीएम को सजेस्ट किया है कि आप अब XP का इस्तेमाल ना करो, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट ने XP के लिए सपोर्ट देना बंद कर दिया है अभी, मीन्स उसमें सिक्योरिटी सपोर्ट देना बंद कर दिया। लेकिन अभी भी बहुत सारे एटीएम ऐसे हैं जिसमें इसका इस्तेमाल होता है, राइट। इसमें क्या था, मिलेनियम 98, 95 से ज़्यादा सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई थी और इसमें जो ग्राफिक्स थे बहुत ज़्यादा इंप्रूव हुए थे, मीन्स एक मॉडर्न ग्राफिक्स लगते थे जिसको चलाने में थोड़ा सा ईजीनेस होती थी।
राइट। मीन्स इसमें एक ऐसा ही यही Operating System था जिसके थ्रू हम वाईफाई के वाईफाई को कनेक्ट कर सकते थे। मीन्स सपोज़ आप इंटरनेट चलाना चाहते हो घर में, जैसे आज आप मोबाइल में वाईफाई इस्तेमाल करके इंटरनेट से कनेक्टिविटी पा लेते हो, मीन्स ये Operating System था जिसके पहला Operating System था जिसके थ्रू हम वाईफाई को इस्तेमाल कर सकते थे। इसकी जो मेन हाईलाइट्स थी हमारे पास, it is the most stable and most successful operating system. Means सबसे ज़्यादा स्टेबल जिसमें मीन्स हम काम ईजिली कर पाते थे, या सबसे सक्सेसफुल Operating System हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट Windows xp ही था। Support the internet connection firewall, means यही एक ऐसा Operating System था, सिस्टम था जिसमें हमारे पास फायरवॉल इंट्रोड्यूस हुई थी। मीन्स फायरवॉल का मतलब क्या हुआ, जैसे कि आप सपोज इंटरनेट पे काम करते हो तो उससे कोई भी मीन्स आपके सिस्टम पे ब्रीचिंग ना कर पाए, मीन्स कोई थ्रेट ना डाल पाए, कोई आपके सिस्टम को साइबर क्राइम के थ्रू कुछ नुकसान ना पहुंचा पाए, कोई वायरस आपके सिस्टम पे ना आ पाए, मीन्स उसको सपोर्ट करता था, फायरवॉल को इंट्रोड्यूस किया गया था। It also feature fast user switching. Fast user switching का मतलब क्या हुआ, जैसे कि आप एक नोटपैड एप्लीकेशन पे काम कर रहे हो, आप साथ साथ में म्यूज़िक भी सुन रहे हो, आप साथ साथ में कोई गेम भी खेल रहे हो फॉर एग्जांपल, तो मीन्स आप एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन पे थोड़ा सा फास्टली स्विच कर सकते थे। Features such as task manager, system monitor and brand new feature such as desktop cleanup wizard. Means कुछ नई एप्लीकेशन इसमें आई थी, लेकिन सबसे जो मेजर था that is task manager. Task manager मतलब आपकी सिस्टम में कितनी एप्लीकेशंस अभी चल रही हैं, आप किसको बंद करना चाहते हो, या आप देखना चाहते हो कि आपकी सिस्टम में ये एप्लीकेशन कितना आपका मेमोरी ले रही है, मीन्स आप सारी चीज़ें वहाँ पे मैनेज कर सकते थे। एक बार इसके बारे में देखते हैं, मीन्स ये किस टाइप से हमारा ऑपरेट करता था Windows xp। I think आपको आइडिया होगा कि xp में हमारे जो ग्राफिक्स थे बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुए थे, जिसको चलाना बहुत ईजी था as compare to 98 and 95 Windows operating systems. Next जो हमारे पास विंडोज़ की कैटेगरी फैमिली में आया that is Microsoft Windows Vista. Means जो उसका डिस्प्ले था, ग्राफिक्स बहुत ज़्यादा इंप्रूव किए गए थे इस वाले Operating System में, और यही एक ऐसा Operating System है जिसमें हमारे पास एक जो स्टार्ट बटन था, स्टार्ट मेन्यू का बटन था, उसको चेंज किया गया था। और इसमें जो हमारे पास सबसे मेन हाईलाइटिंग फीचर्स थे कि इसमें ट्रांसपेरेंसी आइकन्स को इंट्रोड्यूस किया गया था। लेकिन जो Windows vista Operating System था ये बहुत स्लो वर्क करता था। मीन्स अगर आप कोई किसी भी दो एप्लीकेशंस पे काम करते थे तो थोड़ा सा स्लो वर्क करता था as compare to Windows XP and all. Means इसी वजह से windows vista ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया। फिर भी हम इसके थोड़े से फीचर्स देखते हैं। Means updated graphical user interface, means एक transparent graphical user interface introduce किया गया था। Improved security and easier networking, means ये Operating System कहा जाए तो मीन्स नेटवर्किंग के लिए अगर आप uh, इसमें इंटरनेट चलाते हो या दो सिस्टम्स में आपस में कम्युनिकेशन करना चाहते हो या ऑफिस पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाहते थे तो मीन्स नेटवर्किंग के लिए windows vista बहुत ज़्यादा कामयाब साबित हुआ था। System consume less power, means अगर हम इससे प्रीवियस किसी भी Operating System की बात करें तो मीन्स ये जो पावर कंजप्शन करता था सबसे कम कंजप्शन करता था Operating System, राइट। हर एक चीज़ को मीन्स ईजिली मैनेज करता था, लेकिन थोड़ा सा स्लो Operating System था। और यही एक हमारे पास ऐसा Operating System था जिसने स्पीच रिकॉग्नाइजेशन, मीन्स आप बोल के भी इस Operating System से काम कर सकते थे। मीन्स इसी के बाद हमारे पास स्पीच रिकॉग्नाइजेशन का, स्पीच का रेवोल्यूशन आया था। एक बार देखते हैं कि windows vista हमारे पास किस टाइप से काम करता था। I think आपको आइडिया होगा कि windows vista हमारे पास थोड़ा इम्प्रूव ग्राफिक्स के थ्रू आया था एंड इसमें बहुत सारी चीज़ें नहीं दी गई थी। I think आपको समझ आया होगा कि windows vista किस तरह से काम कर रहा है, साथ साथ में windows vista के जो ग्राफिक्स है वो किस तरह से इम्प्रूव हुए थे। नेक्स्ट जो हमारे पास है जो इंट्रोड्यूस हुआ था माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से, that is Microsoft Windows 7। Windows 7 की अगर हम बात करें, ऐसा भी बोला जाता है कि Windows 7 ही एक ऐसा Operating System है जो कि माइक्रोसॉफ्ट का सबसे सक्सेसफुल प्रोडक्ट था, राइट। मीन्स xp के बाद जो सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी किसी Operating System ने ली तो वो कौन था? माइक्रोसॉफ्ट Windows 7, राइट। आज की डेट में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है कई सारे सेक्टर्स पे, जैसे कि मैं भी अभी Windows 7 का ही इस्तेमाल कर रहा हूँ। इसमें सबसे ज़्यादा मेन फीचर्स क्या थे कि हमारे पास परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा हाई थी एज़ कंपेयर टू हमारा windows vista या Windows xp। मीन्स ये प्रोग्राम्स को बहुत ज़्यादा स्टेबल फॉर्म में चलाता था, राइट। मीन्स अभी भी चलाता है, मैक्सिमम जगह पे अभी भी इस्तेमाल ये होता है, राइट। जैसे कि हमारे पास इसमें एक नया फीचर इंट्रोड्यूस हुआ था स्टार्ट मेन्यू का, एक डिज़ाइन चेंज किया गया था, किया गया था, साथ साथ पे नया हमारा टास्क बार को भी इंट्रोड्यूस किया गया था। यही एक ऐसा Operating System था जिसने हमारे टच इंटरफेसेस में कदम रखा था, मीन्स इसी के थ्रू हम टच कंप्यूटर्स में इंट्रोड्यूस हुए थे।
बेसिकली जो मेन हाईलाइट्स पॉइंट है हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट Windows 7 के वो क्या है? Most popular and successful operating system, means अब तक का सबसे ज़्यादा पॉपुलर और सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल Operating System हमारे पास Windows 7 ही रहा है। Introduces new task bar, means जैसे मैंने आपको दिखाया यहाँ पे एक नया टास्क बार हमारे पास यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया, जिसमें हमारे पास एक डिज़ाइन भी हमारे पास चेंज किए गए, साथ साथ में स्टार्ट मेन्यू का डिज़ाइन भी हमारे पास चेंज किया गया। इम्प्रूव परफॉर्मेंस मीन्स हमारे पास जो एप्लीकेशंस या बड़े बड़े गेम्स जो हम आज की डेट में प्ले कर लेते हैं, मीन्स Windows 7 के ही बाद ये सारी मीन्स Windows 7 के ही दौरान ये सारी सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई थी। Means operating system memory management बहुत ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म करता था, या प्रोग्राम मैनेजमेंट, फाइल मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म करता था। Introduces touch interface, touch interface जो कि आज की डेट में बहुत ज़्यादा रेवोल्यूशन लेके आया है, मीन्स वो हमारे जो इनिशिएशन हुआ था वो कहाँ से हुआ था, Windows 7 के ही बाद स्टार्ट हुआ था। आई थिंक आपको थोड़ा सा आइडिया हुआ होगा Windows 7 हमारे पास किस टाइप से मीन्स ऑपरेटेबल था या ऑपरेटेबल अभी भी है। नेक्स्ट हम देखते हैं that is Microsoft Windows 8। Windows 8 की हम बात करें, थोड़ा सा उसका लुक कुछ इस टाइप का था, जैसे कि हमारे पास इस टाइम पे Windows 8 के दौरान जो टच एक रेवोल्यूशन था वो बहुत ज़्यादा हमारे पास चल रहा था। तो मीन्स माइक्रोसॉफ्ट वालों ने सोचा कि जो मैं हम अभी कंप्यूटर्स में विंडो Operating System लॉन्च कर रहे हैं तो हम उसको भी थोड़ा सा टच वे में लेके आते हैं। मीन्स विंडोज़ ने, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ ने जो Operating System लॉन्च किया इसमें टाइल्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया। मीन्स हर एक चीज़ में टाइल्स टाइल्स को इस्तेमाल किया, जो कि यूज़र को ये इंटरफेस बिल्कुल पसंद नहीं आया, राइट। मीन्स लोगों को जो Windows 7 की पुरानी आदत थी या Windows 7 या xp की आदत थी, जो कि एक ट्रेडिशनल हमारे पास एक्सप्लोरर की तरह काम करता था, मीन्स उसको इन्होंने चेंज करने की कोशिश करी। Windows 8 में मीन्स ऐसा भी है कि कुछ फीचर्स ऐसे थे कि जो कि हमारे परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करते थे। मीन्स हमारे पास एप्लीकेशन थोड़ा अच्छे से चलती थी, लेकिन सिंपल इसके ग्राफिक्स की वजह से लोगों ने Windows 8 को इंस्टॉल करने के बाद भी अनइंस्टॉल कर दिया और वापस से स्विच हो गए किस पे, Windows 7 पे, क्योंकि Windows 8 बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया। इसके जो मेन फीचर्स थे हमारे पास Windows 8 के वो क्या थे, better performance and reliability, means updated हुआ हमारे पास, तो इसमें कुछ नए परफॉर्मेंस के बेसिस पे, मीन्स मेमोरी मैनेजमेंट के बेसिस पे इसमें इंप्रूवमेंट किए गए, लेकिन इसके ग्राफिक्स की वजह से ये सिस्टम हमारा ज़्यादा कामयाब नहीं हो पाया। Faster startup time and run program faster than Vista और xp या Windows 7। मीन्स हमारे पास जो Windows 8 Operating System था ये थोड़ा जल्दी लोड होता था, मीन्स जब भी आप कंप्यूटर को स्टार्ट करोगे तो बहुत जल्दी लोड होगा, लेकिन फिर भी ग्राफिक्स की वजह से लोगों ने इसको मीन्स एक्सेप्ट नहीं किया। Designed for touch computers, means basically mind में क्या रहा कि हम टच कंप्यूटर्स को इंट्रोड्यूस करने के लिए ही इसको मीन्स डिज़ाइन कर रहे हैं। मीन्स अगर आप देखो जब Windows 8 हमारे पास लॉन्च हुई थी उसी पीरियड में माइक्रोसॉफ्ट ने बहुत सारे डिवाइसेस भी लॉन्च किए थे, दैट इज़ मोबाइल डिवाइसेस, जिसमें जो हमारे पास Operating System दिया गया था वो विंडोज़ का ही Operating System दिया गया था, जो कि हमारा कुछ स्टाइल्ड फॉर्म में हर एक एप्लीकेशन को रखता था।
राइट। और ये डिवाइसेस भी बिल्कुल फ्लॉप साबित हुए, मीन्स इसकी वजह से ही जो नोकिया और माइक्रोसॉफ्ट के बीच में करार था उसकी वजह से ही नोकिया को भी बहुत ज़्यादा लॉस झेलना पड़ा, राइट, क्योंकि लोगों को ये इंटरफेस पसंद आया ही नहीं। नेक्स्ट जो हमारे पास Operating System है that is Windows 10, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि windows 8 किस तरह से ऑपरेट करता था। मीन्स जो आपको ये टाइल्स दिख रहे हैं, मीन्स इसको इंट्रोड्यूस किया था windows 8 में, जो कि लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आया, जिससे कि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न भी हुई कि कैसे काम करना है। I think आपको सारी चीज़ें समझ आई होगी windows 8 में। नेक्स्ट जो हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट है that is Microsoft Windows 10, जो कि अब से अभी सबसे ज़्यादा लेटेस्ट प्रोडक्ट है, जिसका जो इंटरफेस है कुछ इस टाइप से दिखता है, जिसमें इन्होंने बेसिकली तीन इम्प्रूवमेंट किए। एक तो जो टाइल्ड वर्जन था हमारे पास windows 8 के थ्रू, मीन जो windows 8 में इन्होंने टाइल्ड वर्जन लिया था, इसको चेंज किया अपने ट्रेडिशनल वे में, जो कि हमारे पास जैसे कि xp में था या windows vista में था या Windows 7 में था, मीन्स उसी में वापस इनको लेके आया। लेकिन फिर भी इन्होंने कुछ सेक्शंस को टाइल्ड वे में रखा, जैसे कि हमारे पास एक्टिव वेदर की रिपोर्ट थी या कुछ इवेंट्स हमारे पास या मेल्स वगैरह, मीन्स हमें टाइल्ड की फॉर्म में दिखते रहे हैं इसमें। मीन्स अभी भी इन्होंने कुछ चीज़ों को होल्ड करके रखा जो कि टाइल्ड फॉर्म में दिखती थी। लेकिन जो हमारे पास एक्सप्लोरर था, इन्होंने वापस से 7 या xp की वे में, मीन्स नॉर्मली 7 के डिज़ाइन में इन्होंने वापस से इसको विद इम्प्रूव्ड ग्राफिक्स लॉन्च किया। बेसिकली जो हमारे पास इसमें इम्प्रूवमेंट हुआ, एक तो टास्क बार में बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए, स्टार्ट मेन्यू को आइकन जो हमारा चेंज किया गया, उसका लेआउट चेंज किया गया, साथ साथ में एक्टिव टाइल्स को उसमें डाला गया। मीन्स उसमें एक्टिव, अगर आपका इंटरनेट एक्टिव कनेक्शन है तो उसमें weather reports, mails and all things आपको एक्टिवली दिखती थी। एक सर्च बटन यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया, साथ साथ में एक टास्क व्यू यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया कि हमारे पास किस किस तरह से कौन कौन सी टास्क अभी चल रही है, राइट। साथ साथ में इसे इम्प्रूवमेंट भी बहुत ज़्यादा किए गए परफॉर्मेंस के बेसिस पे। इसके जो मेन हमारे पास हाईलाइट्स हैं वो क्या है, Windows 10 brings back some of the look and feel we love about Windows 7. Windows 10 bring some of the look जो कि हमें Windows 7 में अच्छी लगती थी, वो सारी सारी चीज़ें Windows 10 वापस लेके आया। The start menu is back, but this time it has a live tiles that change information for things like current events and weather. जैसे कि मैंने आपको बताया कि वापस से स्टार्ट मेन्यू हमारे पास एक्टिव आया, लेकिन इस बार भी कुछ टाइल्स हमारे पास इसमें इंट्रोड्यूस की गई।
आई थिंक आपको विंडोज़ जर्नी, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की जर्नी 1.0 से लेके अब तक that is to 2020 तक Windows 10 की सारी चीज़ें आपको समझ आई होंगी और आपको थोड़ा सा पता लगा होगा कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ ने किस किस तरह से अपने Operating System को चेंज किया है, राइट। मीन्स ये माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ ही एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसकी वजह से हमारे जो पर्सनल कंप्यूटर्स में, मीन्स कंप्यूटर्स में एक ऑपरेशन का या हम बोल सकते हैं एक गेमिंग का जो रेवोल्यूशन आया वो विंडोज़ ही लेके आया, राइट। मीन्स मैक्सिमम सारी सारी चीज़ें आज हम इस्तेमाल कर रहे हैं विंडोज़ के थ्रू ही कर पा रहे हैं। आई थिंक आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी इसमें। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता है लेक्चर्स में तो आप मुझसे पूछ सकते हो। एंड गाइज आपके लिए क्विज़ इंट्रोड्यूस किया गया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मीन्स जो भी आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो उस क्विज़ में पार्टिसिपेट कर सकते हो। जो जो इस क्विज़ में पार्टिसिपेट करेगा उसको एक मौका मिलेगा कुछ कैश प्राइजेस जीतने का। साथ साथ में इस मीन्स क्विज़ में हर महीने दो लक्की विनर्स को अवार्डेड किया जाएगा कुछ कैश प्राइजेस से। सो डू पार्टिसिपेट, जिसमें आपकी नॉलेज भी चेक होएगी, साथ साथ में आपको कुछ अवार्ड भी मिल सकता है। Thank you guys and do subscribe my channel. जिस जिसने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें। Thank you guys.